में असके मिश्रा एंड वेल्कम यू आल इन इस अमेजिन सेशन ओफ महेंद्राज प्राइबेट लिट तो आज हम इस लेक्चर नंबर फोर में बात करने जा रहे हैं मेंडली पेरियोडिक टेबल के बारे मेंडली पेरियोडिक टेबल के बीसे में बात करेंगे जो कि आपका होगा लेक्चर नंबर फोर पेरियोडिक क्लासिफिकेशन ओफ एलिमेंट का जो कि केमेस्ट्री क्लास 10th CBSE के लिए most important और easiest chapter होने वाला है तो इससे पहले हमें तीन लेक्चर में बात किया है I hope कि आपने देखा होगा अगर नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहां से जाकर के आप तीन लेक्चर पहले देख लीजिए सो देख देख लीजिए आपने देखा हो आपको पहले लेक्चर में बात किया था आपको पहले लेक्चर में हमें बात किया था नीू-लेंड लॉड्टी क्या है और क्यू जरूरी है ये मेंडली पेरियोडिक टेबल अब हम आगे देखने जा रहे हैं उससे पहले जिखों ने इस चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हिट एक रेट सब्सक्राइब बटन and don't forget to push that bell icon also so that you will be notified when we upload videos so let's begin our today's lecture so let us start जैसे की बात किये क्या कि मेंडली परियोडिक टेबल यहां पे आपके सामने आपके स्क्रीन पे कुछ उनके भी से में दिया हुआ है so if you want to learn something about something gain information about मेंडली तो you can gain it अब हम लोग बात करते हैं क्या कि मेंडली परियोडिक टेबल तो even after the rejection of Newland's law of octave many scientists continue to search for a pattern that correlate the properties of element with their atomic masses Newland's law of octave के rejection के बाद बहुत सारे scientists अपने research को continue रखा और नए-नए patterns को खोजने की खोशिस करते रहें ताकि वो elements के properties और उनके atomic masses को correlate कर सके हाना ऐसा तो नहीं होता कि एक पर देखा क्या कि fail हो गया जैसे हम अपने live में भी करते हैं कि कोई एक काम कर रहा है fail हो गया तो अब सोचेंगे क्या कि वो आदवी था वो इस काम में fail हो गया तो अब हम भी नहीं करेंगे बट उन्होंने ऐसा नहीं किया उन्होंने देखा क्या कि बहुत सारे साइंटिज जैसे कि पिछले दो साइंटिस्ट फेल हो चुके थे बट इन्होंने अपनी खोज जारी रखी जो इनका पूरा नाम था एक रसियन केमिस्ट थे वास दो अर्ली डेवलप्मेंट और पेरियोडिक टेबल ऑफ एलिमेंट वेरिन एलिमेंट स्वेर अरेंज ऑन दा बेसिस ओप दियर अटॉमिक मास एंड केमिकल प्रोपरटीज जो कि मेंडलीफ थे रसिया के रहने वाले थे और वो मोस्ट इंपोर्टेंट कंटिब्यूटर अपना योगदान देने वाले ऐसे पहले साइंटिस्ट हुए जिन्होंने क्या किया कि एलिमेंट के अटॉमिक मास को उसके केमिकल प्रोपरटीज के साथ रिलेट करके एक नए तरह के पैटरन को फाइंड करने की कोसिस की जिसके हेल्प से वो एक नए पेरियोडिक टेबल देने में सफल हुए तो यहाँ पे चेंजेस क्या आएं जो कि मेंडिलीफ को सक्सेस की तरफ ले गए तो यहाँ पे यही बोलेंगे कि उन्होंने एक नया काम क्या किया कि अटॉमिक मास के बेसिस पर रेंजिमेंट तो क बस साथी साथ एलिमेंट के केमिकल प्रोपर्टीज को भी स्टडी करना सुरू किया अब थोड़ा आगे देखते हैं Among chemical properties, he concentrated on the compounds formed by element with oxygen and hydrogen Chemical properties में उन्होंने वैसे compounds के तरफ concentrate कि अपना ध्यान रखा जो की compound element बनाया है कैसे hydrogen और oxygen के साथ react करके अब आपके mind में question आ रहा होगा कि sir ये hydrogen और oxygen के साथ ही react किये हुए compound के बिसाय में क्यों study किये हैं? तो देखते हैं, he selected hydrogen and oxygen as they are very reactive क्यों? क्योंकि वो बहुत ही जादा क्या थे? reactive थे और अधिकतर elements के साथ reaction करके compound बना सकते थे ठीक है? तो चुकी वो reactive थे और अधिकतर elements के साथ reaction करके compound बना सकते थे इसलिए इन्होंने वैसे ही element को select किया जो की ऐसे suitable थे मतलब जादा से जादा compounds को बना सकते अब जैसे हमने देखा था कि जब newland law of active आया था तो 56 elements discovered थे अब इनके time पे जब mentally periodic table आया तो इस समय क्या था? 63 elements were discovered कितने element? 63 elements और यहां से उनको मिला clue जैसे कि newland हम लोग बात किये थे कि newland fail हुआ था तो उसमें एक region हमने दिया था क्या? कि newland माने थे कि 56 element है और नए element नहीं आएंगे बट इन्होंने देखा कि उस समय 56 था अभी 63 है आने वाले time में और ज़्यादा से ज़्यादा elements आएंगे तो इन्होंने उसको ध्यान में रखते हुए कुछ नए-नए patterns find किये 63 elements को तो औरेंज किया है साथ ही साथ कुछ जगह अपने periodic table में छोड़ दिया ताकि नए elements जब आएं तो वो उस periodic table में अच्छे से settle हो सके ठीक है अब आगे देखते हैं कि जैसे 63 elements था तो उसको arrange करने के लिए इन्होंने 6 period बना है अपने periodic table में 6 period बना है और vertical column का संख्या जो था वो 9 था जैसे कि अब modern periodic table देखिएगा तो उसमें देखिएगा क्या कि 7 periods है और 18 group बट उस time elements कम थे तो इन्होंने क्या किया था 6 period बनाए थे और 9 vertical column जिसको नाम दिये थे क्या group और यही concept आगे Henry Mosley ने follow किया और यहीं से concept आया modern periodic table का तो ऐसे तो हम लोग जानते हैं आगे पढ़ेंगे कि modern periodic table बाद में आया बट modern periodic table का जो origin था वो मेंडली periodic table आने के साथ ही हो चुका था ठीक है so I hope कि आपको यहां तक clear हो तो आगे हम बढ़ेंगे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बोलना चाहूंगा कि please like, share और subscribe to our channel और आप comment में हमें बताते रहें कि आपको और हम अपने videos को कैसे improve कर सकते हैं ठीक है आप आगे बढ़ते हैं he took 63 cards and on each card he wrote down the properties of an element इन्होंने क्या किया अब देखिए कि 63 elements थें तो इन्होंने 63 cards ले लिएं जो तास के पत्ते हैं हम लोग देखते हैं कि गाहों में देखते हैं कि दाजा लोग खेलते हैं तो उन्होंने क्या किया कि 63 cards ले लिएं और cards को क्या किया कि हर एक card पे 63 elements जो कि उसे में known थें उन्हों सभी का नाम लिख दिया और उसके नीचे उन सभी के properties जो भी properties पता थी उनका mass पता था वो सभी के सभी लिखते चले गए ठीक है और उसके बाद क्या किया कि दिवाल में जैसे schools के notice boards पे हम लोग देखते होंगे कि बहुत सारे notice ये चिपकाय हुए रहते हैं तो उसी तरीके से he began pasting 63 cards on the wall अब पूरे के पूरे cards इनके सामने थें अब देखा इन्होंने कि इसका लग रहा है कि properties कुछ इससे मिल रहा है लेफ्ट वाले का इस number का लग रहा है कुछ इससे मिल रहा है तो इस तरीके से वो देखते देखते एक कुछा करकर दूसरे प्ले नीचे नीचे इस तरीके से range हुए कि उसके सारे जो भी अरेंज थे एक group में उन सभी का properties सेम हुआ और यहीं से concept develop हुआ कि एक group बनाया जाए और उस group में वैसे elements को रखे जाए जिनका की properties क्या है similar है ठीक है सो अब निक्स बात करते हैं कि मेंडली periodic table is based on मेंडली periodic law और first time इन्होंने कुछ rules बना दिये कि अब ये खतम नहीं होगा इनका माना था कि अब ये खतम नहीं होगा और इसके लिए कुछ जरूरत थी कुछ rules की कुछ laws की so he developed a rule जिसको बोलते हैं मेंडली periodic law जो कि आपके examinations में भी कई बार पूछे जा चुके हैं और इस बार भी पूछे जा सकते हैं so ध्यान से देखिएगा मेंडली periodic law क्या करता है मेंडली periodic law करता है the physical and chemical properties of element क्या physical and chemical properties of element are periodic function of their atomic mass जैसे कि बोलते हैं periodic function कहने का मतलब क्या हुआ जैसे कि हम लोग देखते हैं अभी कि periodic table में है कि hydrogen है hydrogen के निचे lithium फिर sodium तो ये क्या है periodic function है मतलब एक group में इस तरीके से number atomic number घूम के आ जा रहा है कि अगला atomic number वो उसके नीचे आ रहा है तो वो सारे element एक group में आ रहे थे और यही कहता है क्या mandaly periodic law आपको ये जब law पुछा जाए आपके exam में तो आपको to the points लिखने हैं आप सारे answer को अपने language में लिख सकते हैं बट laws का language change नहीं होना चाहिए अब आगे देखते हैं the formula of hydride and oxide जैसा कि मैंने बोला कि उन्होंने वैसे compounds को सले किये जब elements बनाये थे hydrogen और oxygen के साथ react करके और कोई भी element जब hydrogen के साथ reaction करके कोई compound बनाता है तो उसी को बोलते हैं hydride और जो element oxygen के साथ reaction करके कोई compound बनाता है तो उसको बोलते हैं oxide so the formula of hydrides and oxide formed by an element were treated as one of the basic properties of element for its classification मतलब जो भी फर्मूला था hydride और oxide का उसको एक basic property माना गया कि हम elements को classify कर सकते हैं वो सारे element जो कि hydride के hydride और oxide बनाये थे उन बे कुछ periodicity find की कुछ similarity find की कि यह hydride और दूसरे hydride में क्या फर्क है क्या similar है और उसके नीचे आरेंज करते हैं ठीक है आई होप की clear हो अब आगे देखते हैं characteristic of Mandelie periodic table जो कि क्या है so first point Mandelie arrange all the 63 known elements in increasing order of their atomic mass पहला characteristic अगर आप से पूछा जाए तो बोलेंगे कि Mandelie ने क्या किया जितने elements known थे और कितने known थे तो 63 तो 63 elements को increasing order of atomic mass के बेसिस पर रेंज किया ठीक है second the table consists of vertical column called group जो vertical column उनके group sorry periodic table में थे उनको उने क्या नाम दिया group और जो horizontal rows थी उसको नाम दिया क्या periods क्या नाम दिया periods जैसा कि आप computer में भी पढ़े होंगे tables के भी से तो वहाँ पे क्या देखा होगा आपने कि table में क्या होते है rows और column मिला करके क्या मनाते है sale जैसा कुछ है structure so यहाँ भी उसी तरीके के कुछ concept था कि उन्होंने अपने periodic table में जो horizontal इनका column था उसको इन्होंने नाम दिया था groups और जो vertical rows थे उनको उन्होंने नाम दिया था क्या columns so अब देखते हैं कि groups और period का concept समझ में आया अब आते है elements with similar physical and chemical properties came under same group एक group एक vertical column के अंदर कौन कौन से elements आते थे तो वो सारे elements आते थे जो कि क्या करते थे similar properties कौन सा properties physical और chemical properties exhibit करते थे मतलब similar physical और chemical properties वाले elements ही एक group में lies करते थे so यहां तक आपको समझ में आया होगा अभी तक हमने starting से देखा कि manly periodic log क्या है manly periodic table कि इसने दिया और इसके क्या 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 characteristics थे कितने elements उस time तक discovered हो चुके थे अब आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आप यह जो lecture देख रहे हैं इससे पहले आप यह इंसोर कीजिए कि आपने previous three lecture देख चुके हैं ताकि यह concept भी आपको अच्छे से समझ में आ जाए जिसका की link मैं आपको नीचे description में दे दूँगा lecture 1, lecture 2 और lecture 3 chemistry का करके आप वहां से इस lecture को watch कीजिए समझने की कोशिस कीजिए और इसके notes को videos pause करकरके notes बनाते रहिए क्योंकि self made notes जो होते हैं वह आपके exam के लिए आपको अच्छे से prepare करते हैं और बाकी जो notes नहीं बना सकते हैं या फिर जिनको बोल सकते हैं कि जो आलसी हैं तरसे आप लोग I hope कि आलसी नहीं होंगे जो video देख रहे हैं बट जिनको notes बनाने के मन नहीं होगा वो हमारे description और comment sections और notes को download भी कर सकते हैं अब आते हैं merits अब हमने देखा क्या कि ये periodic table आया तो कहीं न कहीं ये successful हुआ तो ये जो success हुआ तो इसका merit क्या है merit मतलब success कैसे हुआ और क्यों हुआ तो he has simplified and systemized the study of elements क्यों क्योंकि इन्होंने सारे elements को systematic way में किया और systemize कर दिया अग system में दिखाया और simplified way में दिखाया Second, he left some blank spaces for discovery of new element इन्होंने क्या कि कुछ blank spaces खाली जगहों को छोड़ दिया ताकि जब new elements आये तो वो क्या हो सके कि अपने अपने जगह पे settle हो सके जो कि इन्होंने पिछले देखा था है न कहां से सीखे थे हैं पिछले दो periodic table से जो कि new land साहब ने दिया था और डोबर्नियर साहब ने दिया था उन्होंने क्या किया था गलती कि उन्होंने कोई जगह नहीं छोड़ी और नए elements आये तो उनको settle होने में दिकत हुआ तो इन्होंने क्या किया कि उन्होंसे सिखते हुए अपने periodic table में कुछ जगहों को कुछ ए space को blank छोड़ा ताकि वहाँ पर जो नए-नए elements आये वो अपने अपने जगह लेते रहें ठीक है सो आपको merits में पहले ये दोनों points को याद रखने है और इसके आगे भी अब हमें हम देखेंगे सो I hope कि आप लोगों को यहां तक clear हो सबसे पहला merits आपको याद रखना है क्या कि उन्होंने simplified और systemize है न क्योंकि हम periodic table क्यों दिये है ताकि हमारा study simplified way में हो सके और systematic way में है न क्यों हम periodic table देते हैं ताकि यह हमारा क्या बना है study को easy बना है और इनका यह periodic table यह काम कर रहा था इसको क्या कर रहा था easy बना रहा क्योंकि एक group में सारे elements को याद रखना संभव था ठीक है अब आगे देखते है next merit पर आते हैं कि manly predicted the discovery of some elements and named them as icaboron कुछ उन्होंने predict कि नए-नए elements आएंगे और उनका नाम दे दिया icaboron जैसे कि boron पहले से था icaboron जैसा aluminium पहले से था और icaboron जो तीन elements थे इस तरीके से और भी naming उन्होंने किया था जैसे कि boron पहले से था aluminium और silicon इसका उन्होंने naming उसके नीचे एक जो स्पेस छोड़ा उसमें कर दिया icaboron icaboron इका aluminium और icaboron और बोला कि यहां पर जो elements आएंगे उनका properties क्या होगा boron, silicon और aluminium से बिल्कुल सेम होगा और ताजूब की बात यह है कि जब नए-नए elements discovered हुएं वो जब इनके group में इन सारे elements के नीचे जब arrange होते गएं तो हुआ क्या कि 95% तक 95% तक क्या हुआ कि इनके properties similar आ रहे थे इनको पता नहीं था कि कौन से elements आएंगे बट जब आएं तो 95% तक similar properties उनमें देखा गए ठीक है लेटर elements such as scandium, gallium और germanium took the position predicted by him आगे चलके जो तीन element discovered हुएं जो scandium, gallium और germanium ये इनके द्वारा predict किया गया position को ले लिए ठीक है अब आते हैं next merit पे तो noble gas discovered letter could be placed without disturbing the existing order जो noble gas आगे चलके discovered हुएं जैसा कि अभी हम लोग जानते हैं कितने noble gas हैं छे, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon ये जो छे noble gas आगे चलके बहुत बाद में discovered हुएं इनको भी mandalip के periodic table में जगा मिला ठीक है तो कहने का मतलब है इन्होंने सोच रखा था कि आगे चलके element discovered होंगे और हुए तो जगा मिला ठीक है अब देखते हैं जैसा कि यहां पे दिया हुआ है कि कुछ tables में देखिए एक का aluminium लिखा हुआ है तो एक का aluminium पे नया element जो आया उस समय इन्होंने क्या करा था कि gallium नाम का हुआ उन्होंने नाम नहीं suggest ही है क्योंकि naming तो पता नहीं था तो उन्होंने बोला एक element आएगा जिसका properties aluminium के जैसा होगा और उसका नाम रख दिया Ika aluminium यहां पे जो Ika word है यह संस्कृत का word है तो यहां पे क्या है Ika aluminium जो लिखा हुआ इसका अभी का जो naming है वह है गैलियम उसी तरीके से Ika boron जो है उसका मतलब अभी का जो element है उसका नाम हुआ Ascandium जो समय रखा था Ika silicon तो अभी उसका नाम हो गया जर्मीनियम और जो रखा था Ika manganese जो की manganese के नीचे आया तो उसका नाम था Delirium So I hope कि आपको यहां तक clear होगा कि किस तरीके से पहले name predict किया और जैसे जैसे name elements आएं तो उनको कैसे कैसे उसके periodic table में जगा मिला अब आते हैं अब देखे गया कि अभी हमारे पास तो modern periodic table है तो कहीं ना कहीं यह भी fail हुआ होगा तो fail तो हुआ तभी जाकर कि next periodic table आया So देखते हैं कि यह fail क्यों हुआ What are the reason for its failures जिसको दूसरे सब्दों में बोले scientific word में So what are the demerits of mentally periodic table So बात आता है कि इनके periodic law में कोई logic नहीं था कोई logical concept इन्होंने नहीं दिया क्यों क्योंकि अभी आप लोग जानते हैं क्या एक ही भास समझते हैं Atomic number Atomic number से सारे properties define होते हैं But इन्होंने अपने periodic law में जो concept यूज किया था वो concept था atomic mass का So इसको बोला गया कि कोई logic नहीं है Second आते हैं Second जो उनका कारण था फेल होने का वो था decreasing position not justified मतलब इनका जो positions थे increasing atomic mass का तो वो क्या हो रहा था कहीं बढ़ रहा था और कहीं घट रहा था Elements arrange to कर दिये बोले क्या कि increasing atomic mass के basis पे किये हैं बड़ जब आगे गया तो कुछ हुआ कि कुछ के जो कम थे जैसे मालनेते हैं कोई एक element है Let's say gallium Gallium के आगे मालनेते हैं कोई एक element आया अब उसका जो आया उसका mass क्या था gallium से कम था तो अब rule के हिसाब से क्या होना चाहिए gallium के पीछे होना चाहिए क्योंकि mass कम है but properties के हिसाब से उसका position gallium के आगे चला गया तो कहने का मतलब क्या है कि इनका जो position था atomic mass के basis पे वो justified नहीं था next आते हैं कि he could not assign a correct position to hydrogen इन्होंने hydrogen को correct position नहीं assign किया hydrogen के position में अभी तक controversy है कई periodic table में हम देखते हैं कि hydrogen आता है group 1 में कई बार देखते हैं कि वो ले लेता है halogen का group group number 16 में चला जाता है group number 17 के लेता है तो कहने का मतलब क्या है कि ये halogen या फिर first alkali का group है किसका group है ये clear नहीं हुआ so hydrogen के position को ये justified नहीं कर पाने के कारण भी इनका periodic table क्या हुआ fail हुआ ठीक है तो कई बार alkali का property सो करता है hydrogen और कई बार halogen का सो करता है जिसके वजह से अब ऐसा तो नहीं होगा ना कि एक element कई बार दूसरे के साथ चला जा और दूसरे family में उसका family क्या होना चाहिए fix जैसे boron family है तो boron family के जितने भी elements होंगे वो सब उसी family में रहेंगे similarly nitrogen family के उसी के नीचे होंगे बट इसका कोई एक position नहीं था कोई इसका एक घर नहीं था कभी इसके घर जा रहा है कभी तो यह तीन कारण हुए starting के जो हमने देखे कि क्यों फेल हुआ अभी आगे और देखते हैं कि what are the different reasons for its failure so number four आता है कि isotope isotope क्या होता हम हमारे माइन में आएगा कि what are isotopes so isotopes वैसे atoms को बोलते हैं जो कि atoms क्या है similar element के है है ना two or more than two atom of same element एक ही element के atom होने चाहिए है जिनका की atomic number क्या हो same हो अब चुकि एक atom है जो की एक ही element का है अब दूसरा atom होगा जो उसी element का होगा तो उसका atomic number तो same होगा ना क्योंकि atomic number किसका होता है element का ना कि atom का so जो isotope था उसका एक position sorry define नहीं किया गया मतलब यहां पर लिखा हुआ है isotopes are the places in same position though they have different atomic masses अब क्या होगा यहां पर बोले क्या कि isotope जो है उसका atomic number तो same है but mass number क्या होता है different तो mass number different हुआ तो आप देहां पर देखिए कि जो periodic table उन्होंने दिया क्या बोला था कि जिसका mass ज्यादा उसको आगे बढ़ाते चलो तो अभी हम देखते हैं कि isotopes isotope hydrogen का देखे होंगे आप लोग isotope hydrogen का जो है तीन isotope होता है ठीक है जिसका mass होता है 23, 24 और 25 sodium का उसी तरीके से hydrogen का होता है H1, 2, 3 और hydrogen का क्या होता है कि 1, 2, 3 तीन mass होते हैं तो इसका कि isotope का बात करें तो दो isotope मेली क्या होता है दो isotope ऐसे अब साइंटिस्ट के द्वारा recognize कि तीन isotope पाए जाते हैं जैसे हुआ क्या कि 6, 6, 12 है ना कार्बन सी हुआ सेंबल उसका और 6 उसका atomic number 12 उसका mass तो एक mass होता है 12 एक होता है 13 और 14 तो कहीं न कहीं कार्बन भी कितने times होने चाहिए तीन times बट कार्बन को तीन जगह पे क्या हमरेंज कर सकते हैं नहीं कोई एक ही specify होना चाहिए तो इस तरीके से क्या हुआ isotopes को एक position नहीं मिल रहे थे ठीक है तो इसके बाद आते हैं next separation of chemically similar element while dissimilar elements are placed in same group क्या हुआ कि separation of chemically similar element जो similar element है chemical properties के basis पे chemical properties के basis पे बहुत सारे ऐसे element हुए जो कि same हुए और dissimilar element जो कि same नहीं थे उनको एक ही group में रख दिया मतलब अब बोले क्या कि chemical properties के साथ relate किये हैं तो इनको क्या करना चाहिए था जो chemical properties जिनका same है उसको same group में रखो और जिसका different है उसको अलग रखो बट कई बार के आया कि कुछ के chemical properties भी same हो गए अलग-अलग element के तो उनको तो एक group में रखना पड़ेगा बट rules तो इससे नहीं करते हैं rules क्या करते हैं कि chemical properties जिसका same है उसको रखो बट अगर chemical properties different हुआ तो इसको अलग रखो तो इस तरीके से क्या हुआ कि उनका periodic table fail हुआ है ना उन्होंने chemical properties को ध्यान में रखते हुए elements का classification सही से नहीं कि आपको इस lecture में अच्छे से समझ में आया हो जो मैंने concept बताएं और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये आपके board point of view से sufficient है अब इसके बाद आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है बस आप क्या कीजिए इस lecture को अच्छे से देखिए उसके बाद इसके notes को अच्छे से prepare कीजिए and then finally आपको एक ही काम करना है कि NCRT क्योंकि NCRT तो पढ़ना पढ़ेगा NCRT आपके लिए क्या है राम बाण है बीना NCRT के आप exams में appear तो हो ही नहीं सकते so मैं अपने lecture को यहीं पर wind करता हूँ और I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया है तो और तब तक आप अच्छे से पढ़ते रहिए और next lecture के लिए wait कीजिए so thanks और before concluding today's lecture I just want to say you कि please subscribe, like and share to our video ताकि हम अच्छे से motivate हो और आपके लिए अच्छे से वीडियोज ला सके so thanks once again